दोस्तों, मेरे फ़ोन के अंदर फ़िलहाल सिम लगा हुआ है, लेकिन हमारे मोबाइल फ़ोन में network nahi aa raha hai. आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे फ़ोन के अंदर कोई भी network नहीं है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में भी सेम प्रॉब्लम है और आपके भी मोबाइल फ़ोन में network nahi aa raha hai, नेट नहीं चल रहा है, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको चार से पाँच सेटिंग बताने वाला हूँ। वीडियो को अगर आप बिना स्किप किए लास्ट तक पूरा देखते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में भी network आना स्टार्ट हो जाएगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में network nahi aa raha hai तो इसको ठीक करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। मैं आपको कुछ सेटिंग बताने वाला हूं, आपको उसी प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग को सही कर लेना है और इस सेटिंग को सही करने के बाद हंड्रेड परसेंट आपका जो है यहाँ पे network आना स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहला सेटिंग यहाँ पे क्या है, तो सबसे पहला सेटिंग ये है, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको बस अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार एरोप्लेन मोड में डाल देना है। कुछ इस प्रकार से एक बार अपने फ़ोन को एरोप्लेन मोड में डाल दीजिए और यहाँ पे इसको बंद कर देना है। इससे फिफ्टी परसेंट तक आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। कई बार क्या होता है, आप लोग कुछ ऐसा इलाका में चले जाते हैं या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि डायरेक्ट आपका मोबाइल फ़ोन का network बंद हो जाता है। तो एरोप्लेन मोड में एक बार डालने के बाद और आप इसको बंद कर देते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सही हो सकता है। अगर फिर भी नहीं होता है तो मैं आपको तीन चार सेटिंग और बताने वाला हूँ, पूरा वीडियो को देखिएगा तभी आपका प्रॉब्लम सही होगा। तो सेटिंग को सही करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। अब यहाँ पे जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, आपको नीचे के साइड में SIM card and mobile network का एक बटन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद मेरे फ़ोन के अंदर एक ही सिम लगा हुआ है, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर अगर दो सिम लगा हुआ है और जो सिम के अंदर network nahi aa raha hai वो वाला सिम आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे सिंपली हमारा जियो का सिम है और जियो के सिम में network nahi aa raha hai तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे सिम सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपके सामने काफ़ी सारा ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे एक एक सेटिंग ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऊपर के साइड में जो ऑप्शन देखने को मिलता है मोबाइल नेटवर्क के अंदर एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे के साइड में आपको एक रीसेट का बटन देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको रीसेट वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा समय लगेगा और आपका सेटिंग ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। अगर आपका एपीएन सेटिंग खराब होता है, इस वजह से भी आपका मोबाइल फ़ोन में network नहीं आता है, तो एपीएन सेटिंग को ये सेटिंग जो है सही कर देगा रीसेट मारने के बाद। उसके बाद आपको बाहर आना है। उसका दोस्तों यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन है प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अगर टू जी या फिर थ्री जी सेलेक्ट है या फिर फोर जी सेलेक्ट है तो सबसे ऊपर के साइड में एक ऑप्शन होता है जिसमें सभी ऑप्शन होता है two G, three G, four G, five G. यहाँ पे आपको एल टी ई का भी ऑप्शन देखने को मिल सकता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, इसको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैंने आपको दो सेटिंग बता दिया यहाँ पे और एक सेटिंग मैंने आपको पहले बताया था। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, यहाँ पे आपको मोबाइल नेटवर्क का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है।
अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली सेलेक्ट network का जो बटन है, अगर आपके फ़ोन के अंदर ये बंद है तो इसको ऑन कर लीजिए, अगर ऑन है तो इसको एक बार बंद करके और यहाँ पे दूसरा बार चालू कर लीजिए, इससे भी आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा। और यहाँ पे एक और सबसे लास्ट ऑप्शन है यूज़ वोल्टी, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे नीचे लिखा हुआ है। ये वाला सेटिंग तो 100% ऑन होना ही चाहिए। यहाँ पे अगर ये वाला सेटिंग भी बंद रहता है ना तो भी आपके मोबाइल फ़ोन में network नहीं आएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इतना सारा सेटिंग करने के बाद मेरे फ़ोन के अंदर network आया या फिर नहीं आया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर के साइड में यहाँ पे पहले कोई network नहीं था, यहाँ पे network आ गया और डेटा ऑन करने के बाद नेट का कनेक्शन भी आ रहा है। अब दोस्तों इतना सारा सेटिंग करने के बाद आपको एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को ऑफ कर देना है, यानी कि बंद कर देना है, फिर से चालू करना है और पूरा का पूरा प्रॉब्लम आपका मोबाइल फ़ोन के अंदर network वाला वो सही हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।